ये वीडियो में हम लॉजिक के रिलेटेड और दो ऑपरेशन के बारे में बात करने वाले हैं, जिसका नाम है conditional and bi conditional operations. ठीक है, सो प्रीवियस वीडियो में हम ऑलरेडी डिस्कशन कर चुके हैं कि conjunction, disjunction and negation operations कैसे परफॉर्म करते हैं यूजिंग ट्रूथ टेबल। तो वो अगर आपने नहीं रिफ़र किया तो वो रिफ़र पहले कर लेना, ठीक है। और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लेना और मैक्सिमम शेयर करना। ओके, सो कंडीशनल का मतलब होता है if P then Q, if P then Q, यानी कि पी है तो ही क्यू है, उसको हम बोलते हैं कंडीशनल स्टेटमेंट। ठीक है, या फिर सिंबॉलिकली लिखना है तो हम इसको ऐसे भी लिख सकते हैं, पी इम्प्लाइज क्यू। ठीक है, ओके। और बाय कंडीशनल में if and only if type हो जाता है। सो, इसको ऐसे लिख सकते हैं, P if and only if, if and only if Q. ठीक है, उसको लिखना है तो सिंबॉलिकली हम ऐसे लिख सकते हैं, पी और डबल एरो क्यू। ठीक है, सो ये है कंडीशनल, इसको बोलते हैं बाय कंडीशनल। ओके, अब क्वेश्चन ये आता है कि उसका ट्रूथ टेबल कैसे चेक करें, कैसे बनाए। ठीक है, तो मैं दोनों नियर बाय ही लिख देता हूँ। सो मान लेते हैं ये पहले हम इम्प्लीकेशन का ले लें। सो पी क्यू, अब हमें पता है दो प्रिमिटिव स्टेटमेंट है तो टी टी एफ एफ चार कॉम्बिनेशंस बनेंगे, टी एफ टी एफ। ठीक है, और अभी हमें बनाना है P conjunction Q, sorry P implication Q, P implication Q. ठीक है, तो इम्प्लीकेशन बेसिकली याद आपको क्या रखना है कि टी एफ एफ, इसमें क्या याद रखना है, टी एफ then F या टी एफ एफ शॉर्ट में आप लिख सकते हो। ठीक है, सो पी अगर ट्रू है, क्यू भी क्यू एफ है, पी ट्रू है क्यू फॉल्स है, तो ही पी इम्प्लीकेशन क्यू फॉल्स होगा। अदरवाइज सारे के सारे केसेस में ट्रू वैल्यू होगी। ठीक है, सो ये एक अलग है, इसलिए इसको याद रखेंगे टी एफ एफ, या फिर इसको आप ऐसे भी याद रख सकते हो टी एफ एफ, जब हम इम्प्लीकेशन का टेबल बनाएंगे टी एफ एफ याद रखेंगे। ठीक है, सो आप यहाँ देख सकते हो टी एफ एफ बन रहा है।
है ना। T F F, T F F, यहाँ देखो टी टी हो गया इसलिए ये वर्क नहीं करेगा, बाकी तो टी है ही नहीं। सो I hope समझ में आ रहा है टी एफ एफ का मतलब, इम्प्लीकेशन है तब टी एफ एफ याद रखना है, ठीक है। Okay, so T F F और बाकी सारे में क्या हो जाएगा, ये ट्रू, ट्रू हो जाएगा। तो ये हो गया इम्प्लीकेशन के लिए टेबल। अब डबल इम्प्लीकेशन के लिए क्या टेबल क्या बनेंगे, सो मैं यहाँ लिख देता हूँ एंड, ठीक है। सो यहाँ है पी, यहाँ है क्यू, और मान लेते हैं डबल इम्प्लीकेशन है P double implication Q. Okay, so हमें पता है कि इसके कॉम्बिनेशंस, चार कॉम्बिनेशंस बनेंगे। ओके, अब यहाँ याद क्या रखेंगे कि दोनों सेम है तो ही ट्रू, दोनों सेम है तो ही ट्रू, यानी कि लिखना है तो हम ऐसे लिख सकते हैं कि दोनों सेम, यानी कि टी टी है और एफ एफ है तो ही रिजल्ट ट्रू आएगा, है ना। दोनों सेम होने चाहिए, या तो टी टी या एफ एफ, तो ही रिजल्ट आएगा ट्रू। डबल इम्प्लीकेशन है इसलिए डबल इम्प्लीकेशन लिख देता हूँ, ठीक है। सो डबल इम्प्लीकेशन का मतलब डबल, दोनों सेम, टी टी है तो एफ, सॉरी टी टी है या एफ एफ है तो आंसर होगा टी, ठीक है। तो दो कॉम्बिनेशन बन रहे हैं, देख सकते हो टी टी है इसलिए टी बनेगा और एफ एफ है इसलिए भी टी बनेगा, समझ रहे हो, और रिमेनिंग में एफ। तो ये हो गया डबल इम्प्लीकेशन के लिए ट्रूथ टेबल, ठीक है। अब यहाँ मैं छोटा सा एक होमवर्क दे रहा हूँ, ठीक है। मान लो एग्जाम्पल ऐसा है कि वेरीफाई करो कि पी इम्प्लीकेशन क्यू है ना, पी इम्प्लीकेशन क्यू वो equivalent to negation of P disjunction Q है, ये प्रूफ करो, कर सकते हो? और हाँ, तभी कर सकते हो जब आपने प्रीवियस वीडियो देखा है, क्योंकि ये कैसे कैलकुलेट करते हैं, कैसे दिखाते हैं, उसके बारे में हमने with, with example previous video में डिस्कशन कर चुके हैं। हाँ, सो अगर ये नहीं कर सकते हो आप तो प्रीवियस वीडियो देख लो, वो देखोगे तो उसके बाद डेफिनेटली ये हो जाएगा, ठीक है। तो यस, मैं यहाँ नहीं कर रहा हूँ, it's up to you. हम जा रहे हैं आगे। सो नेक्स्ट जो हमारा, हम्म, टारगेट है वो एक और बड़ा सा एग्जांपल है, तो छोटा एग्जांपल है। सो एक एक और एग्जांपल हम कर लेते हैं। For example show that show that अब थोड़ा बड़ा स्टेटमेंट ले लेते हैं। P implies Q conjunction Q implies R implies P implies R is tautology, is tautology. ठीक है, अब टॉटोलॉजी क्या है वो तो आपको समझ में आ ही गया होगा। अगेन अगर नहीं पता है तो आप प्रीवियस वीडियो देख लेना, उसमें डेप्थ में हम डिस्कशन कर चुके हैं। ठीक है, अब मेनली हमें इसके लिए ट्रूथ टेबल बनाना है। ट्रूथ टेबल बनाएंगे तो टोटोलॉजी है या कॉन्ट्रडिक्शन है वो पता चल ही जाएगा। बट यहाँ शो that लिखा है, मान लो शो that नहीं भी लिखा होता ना तो मतलब कुछ और लिखेंगे, जैसे कि check whether the given statement is a tautology और not, but show लिखा है तो टोटोलॉजी होने ही वाला है। ठीक है, सो कोई मैटर नहीं करता, बट इसके लिए ट्रूथ टेबल कैसे बनाएंगे यही मैटर करता है। ठीक है, और हाँ, यहाँ स्टेटमेंट देखने से आपको पता चल ही जाएगा कि बहुत बड़ा स्टेटमेंट है, तो इसलिए हम मेथड टू यूज़ करेंगे। यहाँ मेथड वन से आप जाओगे तो स्पेस कम पड़ेगी, और अगर प्रीवियस वीडियो नहीं देखा है तो मेथड वन मेथड टू क्या है वो पता नहीं चलेगा। ठीक है, वैसे सारे वीडियो लिंक में ही होते हैं, तो आप वन टू थ्री ऐसे सीक्वेंस में सारे वीडियो अटेम्प्ट कर लेना, तो ही कंसेप्चुअली क्लियर कर पाओगे। ठीक है, और हाँ, जैसे अभी तक अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि जब भी न्यू वीडियो अपलोड होगा तो आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे, है ना। अदरवाइज आपको पता भी नहीं चलेगा कि इसका तो वीडियो अपलोड हो गया। Anyway, let us start solution. Okay, so हमें पता है कि यहाँ पी क्यू एंड आर तीन प्रिमिटिव स्टेटमेंट्स की जरूरत पड़ने वाली है हमें, इसीलिए हम क्या करेंगे यहाँ पी क्यू एंड आर ये तीनों के कॉलम्स बना देते हैं। और एक चीज, तीन प्रिमिटिव है तो टोटल कॉम्बिनेशन कितने बनेंगे, एट, है ना। सो एट कॉम्बिनेशंस बनेंगे, one two three four five six seven eight, one two three four five six seven eight, one two three four five six seven eight. Okay okay, अब वो एट कॉम्बिनेशन कौन कौन से होंगे वो भी मैं लिख देता हूँ। वो होंगे टी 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 टी, चार टी है फिर चार एफ आएगा, ठीक है, अब यहाँ दो दो के ग्रुप्स होंगे। So T T F F T T F F और यहाँ सिंगल सिंगल यानी कि T F T F T F T F. I hope ये आठ कॉम्बिनेशन कैसे बन रहे हैं वो सबको समझ में आ गया होगा। ठीक है, अब मेथड टू में जाने वाले इसलिए एज it is statement को लिख देंगे, बट जहाँ ब्रैकेटिंग है वहाँ स्पेस नहीं रखेंगे। ठीक है, सो ये भी ब्रैकेटिंग है, ये भी ब्रैकेटिंग है, इसके बाद पी है वो स्टेटमेंट है, इसलिए उसके लिए स्पेस रखेंगे कॉलम के लिए। फिर है इम्प्लीकेशन, वो भी एक ऑपरेशन है। फिर है क्यू, वो भी स्टेटमेंट है। फिर उसके बाद ब्रैकेट, वो कोई स्टेट ऑपरेशन नहीं है। उसके बाद आएगा कंजक्शन, वो भी एक ऑपरेशन है। उसके बाद आएगा ब्रैकेट, उसका कोई ऑपरेशन नहीं है। उसके बाद आएगा क्यू, उसके बाद आएगा इम्प्लीकेशन, वो एक ऑपरेशन है। इसके बाद आएगा आर, आर के बाद ब्रैकेट, बड़ा ब्रैकेट, ये सब एक में आ जाएगा। फिर आएगा इम्प्लीकेशन, उसके लिए स्पेस रखना पड़ेगा। फिर आएगा पी, ब्रैकेट को कोई मतलब नहीं है, पी, इसके लिए स्पेस रखनी पड़ेगी। फिर इम्प्लीकेशन, उसके लिए भी स्पेस रखनी पड़ेगी। और फिर आएगा आर, अब ब्रैकेट ओवर। ठीक है, सो मैंने क्या किया, जो स्टेटमेंट हम अंडर ट्रायल है उसको एज it is लिख दिया, बट सफिशिएंट स्पेस रख के जहाँ ज़रूरत पड़ेगी, जो ऑपरेशन है या फिर प्रिमिटिव स्टेटमेंट है वहाँ हमें स्पेस रखनी पड़ेगी, ब्रैकेटिंग है वहाँ नहीं। ठीक है, ओके, मेथड टू पे हम जा रहे हैं। तो सबसे पहले क्या करना है, P Q R copy paste कर देना है। तो देखो ये पी है, सो पी की जगह क्या लिखेंगे, T T T T F F F F. ठीक है, ओके। फिर क्यू, तो क्यू में भी हम कॉपी पेस्ट कर देंगे T T F F, T T F F, T T F F, फिर Q again, so T T F F, T T F F, R T F T F, T F T F, T F T F, फिर पी है, सो चार चार के ग्रुप में आएगा T T T T F F F F, फिर आर सिंगल सिंगल के ग्रुप में T F T F T F T F. I hope यहाँ तक कैलकुलेशन समझ में आ रही होगी। आप चाहो तो मेथड वन में भी जा सकते हो, जो भी आपको अच्छी लगे। ओके, सो इसका मतलब ये हुआ, ये सारे हमारा स्टेप वन था जिसमें हम कॉपी पेस्ट कर रहे हैं, वो सारे स्टेप्स वन।
क्लियर। अब देखते हैं यहाँ क्या क्या हम कर सकते हैं। देखो ये ब्रैकेट की वैल्यू यहाँ, यानी कि P भी है हमारे पास, Q भी है, तो इम्प्लीकेशन कर सकते हैं हम। और इम्प्लीकेशन में जैसे अभी अभी हमने देखा, इम्प्लीकेशन में क्या हमें याद रखना है, टी एफ एफ। फिर से मैं बता दूं, इम्प्लीकेशन में हम क्या याद रखेंगे, यस, इम्प्लीकेशन में टी एफ एफ है ना, टी है एफ है तो ही एफ होगा। सो मैं इम्प्लीकेशन पहले कर देता हूँ। देखो ये इम्प्लीकेशन, सो टी है तो यहाँ एफ होना चाहिए, टी है तो एफ होना चाहिए, टी है तो एफ होना चाहिए। अगर टी है एफ है तो एफ होगा, टी है एफ है तो एफ होगा, बाकी तो टी है ही नहीं, तो रिमेनिंग हर जगह पे टी आएगा। T T T T T. I hope समझ में आ रहा होगा, ठीक है। सो ये हो गया हमारा स्टेटमेंट नंबर टू, ये हो गया हमारा स्टेटमेंट नंबर टू, ठीक है। सिमिलरली यहाँ भी इम्प्लीकेशन कर सकते हैं, तो same logic again, T F F, तो टी एफ नहीं है, टी एफ है तो यहाँ एफ आएगा, है ना, टी एफ तो एफ, टी एफ नहीं है, टी एफ नहीं है, टी एफ नहीं है, टी एफ है सो एफ, टी एफ नहीं है, टी एफ नहीं है, बाकी जगह टी आएगा, T T T T T T, clear. Okay, अब ये इम्प्लीकेशन कर नहीं सकते हाँ अभी, क्योंकि ये इम्प्लीकेशन किसके साथ है, ये पूरा ब्रैकेट के साथ, ये पूरे ब्रैकेट का इम्प्लीकेशन, तो ये इम्प्लीकेशन अभी नहीं हो सकता, बट यस ये कर सकते हैं। ये किसके साथ है, पी और आर के साथ, पी भी है हमारे पास, आर भी है, है ना। So T F F, T T है, टी एफ है, सो यहाँ एफ, पी टी टी है, टी एफ है, F, T F T F T F T F नहीं है, दो ही एफ आएगा, अदरवाइज हर जगह टी आएगा, ठीक है। तो ये था हमारा सेकेंड स्टेप, और ये था सेकंड, और ये भी सेकंड था, ठीक है। यस, अब देखो यहाँ देख सकते हैं हम, ये कंजक्शन अभी हम कर सकते हैं, क्योंकि ये ब्रैकेट की वैल्यू यहाँ है, ये ब्रैकेट की वैल्यू यहाँ है, ठीक है। ये जो स्टेप टू टू आपको दिखाई दे रहा है, ये जो टू कॉलम है वो ये ब्रैकेट की वैल्यू है, ये टू है वो ये ब्रैकेट की वैल्यू है। अब ये दोनों के बीच में हम कंजक्शन कर सकते हैं, और कंजक्शन का मतलब क्या होगा कि दोनों ट्रू है तो ही ट्रू, ठीक है। सो देख सकते हैं दोनों ट्रू है इसलिए ट्रू, फिर दोनों ट्रू नहीं है, दोनों ट्रू नहीं है, दोनों ट्रू नहीं है, दोनों ट्रू है इसलिए ट्रू, फिर दोनों ट्रू नहीं है, दोनों ट्रू है इसलिए ट्रू, और ये दोनों ट्रू है इसलिए ट्रू, ठीक है। ओके, अब बाकी सब जगह क्या हो जाएगा, एफ, क्लियर। ओके, सो एफ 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 और एफ। ओके, अब ये था हमारा स्टेप नंबर थ्री, वो भी लिख देते हैं, ठीक है। सो ये लेफ्ट हैंड साइड का जो पूरा ब्रैकेट आपको दिखाई दे रहा है उसकी वैल्यू, टोटल वैल्यू यहाँ है स्टेप नंबर थ्री में, ठीक है। और राइट हैंड साइड जो ब्रैकेट, राइट हैंड साइड तो नहीं बोल सकते बट इसकी राइट साइड उसकी वैल्यू यहाँ स्टेप नंबर टू में है। तो अभी हमें इसका इम्प्लीकेशन करना है इसके साथ। I hope समझ में आ रहा होगा। और इम्प्लीकेशन का मतलब है T F F, T F F, ठीक है। ओके, सो ये दोनों का, ठीक है। सो यहाँ टी है, यहाँ टी है, यहाँ एफ है, यहाँ एफ है, यहाँ एफ है, यहाँ टी है, एफ है, एफ है, टी है, टी है, एफ है, टी है, टी है, टी है, टी है, टी है। समझ में आ रहा है? तो वो तो कॉम्बिनेशन बन ही नहीं रहा है जो इम्प्लीकेशन में हमने ये बनाया था T F F, T F F. तो टी एफ एफ यानी कि टी है एफ है तो ही आंसर एफ आएगा, ऐसा तो कोई कॉम्बिनेशन नहीं बना यहाँ, ठीक है। इसका मतलब एफ का रिजल्ट मिलेगा नहीं, हर जगह टी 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 ही आएगा, T T T T T T T T. ये है हमारा फोर्थ और ये है फाइनल आंसर, फाइनल स्टेप या फाइनल आंसर जो भी बोल रहे हो आप, ठीक है। तो हम देख सकते हैं कि फाइनल स्टेप में हर जगह टी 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 ही है, इसीलिए इसको बोलते हैं हम टॉटोलॉजी, ठीक है। So finally given statement is, given statement is tautology, that's it. और मान लो हर जगह F F F F F मिल रहा है तो उसको हम बोलेंगे कॉन्ट्राडिक्शन, और कॉन्ट्राडिक्शन भी नहीं है, टॉटोलॉजी भी नहीं है, तो, तो जो भी मिलने वाला है वो आपका आंसर होगा, ठीक है। सो I hope चाहे कोई भी स्टेटमेंट क्यों ना हो, चाहे इक्विवेलेंस दिखाना है, टॉटोलॉजी दिखाना है, कॉन्ट्राडिक्शन दिखाना है या नॉर्मल ट्रूथ टेबल फाइंड करना है, आराम से कर सकते हो, ठीक है। सो बेसिकली ये पाँचों ऑपरेशन बहुत बेसिक ऑपरेशन होते हैं, इससे भी ज़्यादा और भी है बट वो फिलहाल हम इसमें इंटरेस्टेड नहीं, डिस्कस नहीं करेंगे, बाद में करेंगे नेक्स्ट वीडियो में, ठीक है। ओके, सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में न्यू टॉपिक के साथ। बाय।